और उत्तरपदेश पुलिस कॉंसेबल की भरती परिक्षा का आज तीसरा दिन है एक्जायम को लेकर योगी सरकार में तकड़ा इंतिजाम किया है तो अब तक हुई गरबड़ी को लेकर भी कड़ा एक्शन लिया जा रहा है पिछले दो दिनों में परिक्षा में गरबड़ी को लेकर 15 FIR दर्श किये गए हैं जबकि 17 गरफतारी हुई है पुलिस कॉंस्टेबल के 6244 पदों के लिए भरती पक्रिया चार चरणों में पूरी होगी सबसे पहले लिकित परिक्षा होगी जिसमें पास होने वाले उमीदवार शारीरिक दक्षता परिक्षा याने की P.E.T. के दूसरे चरण में शामिल होंगे P.E.T. में सफल होने के बाद कैंडिडेट को दस्तावेजों की जाच के लिए बुलाया जाएगा और इन तीनों चरणों में सफलता पाने वाले उमीदवारों को कॉंस्टेबल पत पर न्युक किया जाएगा P.E.T. के CCTV के फूटेज को हमने देखा है और इसमें प्रशन पत्रों से संबंदित जो कार्टन है जो बकसे हैं जो पैकेट हैं सबकी सील इंटेक्ट पाई गई है यह हमारे पास इसका तो उत्तरपतेश पुलिस कॉंस्टेबल की भरती परिक्षा का आज तीसरा दिन है एक्जाम को लेकर योगी सरकार ने तगड़ा इंतिजाम कर रखा है अब तक हुई गरबडी को लेकर भी कड़ा एक्शन लिया जा रहा है पिछले दो दिनों में परिक्षा में गरबडी क टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और फिजिकल टेस्ट पास करने के बाद जो कैंडिरेट्स आएंगे उनके दस्तावेजों की जाच की जाएगी और फिर आखरी चरण में इनकी भरती पुलिस कॉंस्टेबल के तौट पर की जाएगी तो कॉंस्टेबल परिक्षा के लिए लाखों की तादाद में स्टूडेंट्स परिक्षा दे रहे हैं और अब तक दो चरणों की परिक्षा हो चुकी है इसके अलावा 31 तारिक तक ये परिक्षा होनी है